पाट चा प्रवास्वर्णन नर्मदा मैया लेखत परिचाए बाट दोस्तों नर्मदा मैया ए प्रवास्वर्णन करावता पाटना लेखक छे शुडी रमण सोनी केश्वर्ण झाले रमदान ले ऑ्रवास्वर्णन कराहा Criminal झाल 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 तैयार छोने। पण हाँ प्रवास मा वाटर बैग, ओढ़वा पाथरवानू, नहवा धुवानो सामान कईज लेवानू नथी। कारण आ प्रवास अज नवी जातनों छे। ए राहुल, ए सचिन, ए उर्मी, ए स्वीटी चालो, चालो आजे एक नवी जातनों प्रवास करिये। मुसाफरी केटली लांबी छे, खबर छे, 1312 किलोमीटर जेटली, तमने पन थशे, अरे, केटली लांबी, क्यारे पुरी थाए, ने केवा थाकी जवाए। पण आपने पंखी नी पांखे ने पाणी ना प्रवाहे प्रवास करेशू, नहीं थाक लागे, नहीं खोटों समय जाए, ने मजा एटली जाओशे। मनने तैयार राग जो, आपने छेक दूर पहुंची जईये छिए, गुजरात नी पुर्व बाजुए शरू थाय छे मध्यप्रदेश। आपने जईशू, मध्यप्रदेश माँ पन छेक पुर्व तरफ त्या मैकल नामनो परवाच छे। एनी तळेटी माँ एक विशाल सरोवर छे, अमर कंटक, त्यां थी निकले छे आपनी नर्मदा मैया। आकाश माँ उँचे ने उँचे जईये, तो भारत देशना बै आडा भाग पाडती एक चलकती ने सरकती रेखा देखाय, एज नर्मदा। उपर नो भाग उत्तर भारत ने नीचे नो भाग दक्षिन भारत। वड़ी कई केटलाई किलोमिटर सुधी तो नर्मदानी बनने बाजु बै उँचा परवतो छे। उत्तरमा विंध्य ने दक्षिड मां साथ पूडाने वच्चे वहे छे धस्मस्ती उचलती कुदती नर्मदा। कमने खबर छे नर्मदानो अर्थ जे आपणने आनंद इटले के नर्म आपे ते नर्मदा। एना किनारा परने कुदरती शोभा आपणने आनंदित करी मुके एवी छे। ठैर ठैर सुन्दर व्रुक्षो ने साथे साथे चाल्या आवता उचा नीचा पहाडो। क्याक लिलोतरी वाळा, खुल्ला सुन्दर मैदानो। नर्मदा, क्याक एकदम शांत, क्याक दोडती कुद्ती, एटले रेवा पण कहे छे। रेवा, एटले कुदनारी। क्याक ए धोद बनी जाय छे, ने क्याक पहडा पटे धीर घंभीर वहे छे। आवी सरस नदी, आपणा रोशी मुनियों तो एना सुन्दर किनारे यात्रा करी। एना वखान करता थागताज नथी। तमे तमारा दादा दादी ने आस तोत्र गाता पन सांभल आहाशे। त्वदिय पाद पंकजम नमामी देवी नर्मदे। ल्यो, आम वाद करता करता आपने जबलपूर पासे भेडा घाट आवी पहुंचया। सुन्दर जगा छे। आरस पहान ना गहरा पीडा खड़को वच्चे शांत वहतो प्रवा। चांदनी राते नवका विहार नी एवितो मजा आवे ने आज वो परवतो किटला नजी कावी गया छे। जाने वाते वळ गया। आ जग्या ने बंदर कूद कहे छे। आ परवत पर थी सामेना परवत पर ने त्यांती वळी पाछा आ परवत पर वांदरा कुदा कूद करया करे छे। वच्चे नदी माता जोया करे एव वांधरा कूद। कहे छे के जुना जमाना मां शूरवीर सैनी को ओताना घुडा पण अहीं थी कुदावी जता। नित्या जुओ एकसो आठ पगतिया वालू चोसट जोगणियोंनू गवरी शंकर मंदिर। आ नर्मदा मैयाने किनारे मंदीरों केटला बधा निठेर ठेर। हवे थोड़ा आगल जैशूने। नदीनी साथे साथे पुर्वती पश्चिम तरफ मूशल धार थी पण वधारे वर्साद पड़े। तैने शू कहिए धुवाधार वर्साद। धुवा एटले धुमाडो ने धार एटले पाणी नी धारा। आधुवाधार नामनी जग्याए नर्मदा धोधनी जैम पड़े छे। हुँचा पर्वत पर्थी नीचे मोटी शिलाव पर पड़े। आथी फीन भरेला सफेद पाणी उचले। ने एणी ये आसपास एटला बधा जीना जीना बिंदुओ उडे के जाने धुमाडो जोई ने पाणी पड़वानो अवाज तो जीनी गर्जना जेवो। आजुबाजु खुल्लो प्रदेश। आगल जता प्रवाँ सहज धीमो पड़े। आ पत्थर शंक जीरुना सफेद सुमाला पत्थर छे। थाय के थोड़ा विनी लईये। हवे थोडिक जड़प इटार सी होशंगा बाद आगल नर्मदाने किनारे त्रांसा अनिदार पत्थरो छे। ध्यान दाखीने पग मुकवो पड़े। पन आपने तो पंकीनी आखे उँचे, पंकीनी पांखे जडप्ती आगल चालिये। वाह! हवे गुजरात्मा प्रवेशी गया। घणे सुध तो नर्मदा मध्यप्रदेश ने गुजरातनी सरहदेच सरहदे चाले छे। ने पची गुजरातमा प्रवेशे छे। केवडिया नजीक गोरा गामे शूल पानेश्वर महदेवना मंदिर ने प्रणाम करी आगल चालिये। पेलू देखाय भरूज जिल्लानू नवागाम अने आजुओ नीचे देखाय छे विश्वनी आठमी अजाय भी जेवो सरदार सरोवर बंद। आ जल राशिती गुजरात अने राजस्थानना करोडो लोकोनी तरस छिपशे अने जमीनने सीचाय नोपन लाब मलशे। विश्वनी सवथी मोटी कॉंक्रेट अस्तरवाली न जर्थ वहिजता पाणी नो कार्यक्षम उप्योग करवा। मनुष्य केवो भगिरत प्रयास करियो छे। नमामी देवी नर्मदे। जुओ तो नर्मदाय अहीं बेट बनावी दिधो छे। बै बाजु नर्मदा वच्चे कबीर वड। अहीं नर्मदा मैया शांत छे। वर जोईलो। कवी नर्मदे तो वणी गायलू। भूरो भास्यो जांखो दूर थी धुम्मसे पहाड सर्खो। धुम्मस मां भूरो ने जांखो पहाड जिवो देखाय छे। थाय छे कि अहीं रमबा रोकाय जिये। पन वडदादा आगल शांत अने आग्ण्यांकित नर्मद आपणने लाड़ थी जाने कहे छे। बहु समय थे गलवो छे। स्नान करीने आगल वधो। पन जोजो हं जल ए जीवन छे। आपणे जल ने साच विशू। तो जल आपणने साचाव शे। खरूने। तो आपणे चालिये। बेट ने सामे छेडे। उपर शुकलतीर्थ आ अही थी आगल भरूच नजीक हवे नर्मदा सागर ने मलशे। दरेक नदी छेवटे सागर नेज मलेने। किटलू बधू कुद्ती ने दोडती नर्मदा अही धीमी पड़े छे। पन नर्मदा ते नर्मदा। बीजी नदीयो जेटली धीमी तो पड़े च्षानी। सागर माए दूर सुधी पोतानों चीलो करती धसे छे। ने पची तेमा भड़ी जाय छे। आवी नर्मदा आपनी लोक माता छे। गुजरात नी मोटी ने सुन्दर नदी छे। आपनी आशा छे। जीवा दोरी छे। तमने थाय छे ने के मोटा थाईशू त्यारे सगी आँखे ने थनगन ता पगे जातेज नर्मदानों प्रवास करेशू। चालो त्यारे आजे एक नवीज जातनों प्रवास करिए। मुसाफरी केटली लांबी छे। खबर छे। 1312 किलोमेटर जेटली। तमने थशे। अरे केटली लांबी। क्यारे पूरी थाई। ने केवा थाकी जवाए। पण आपने पंखी नी पांखे ने पाणी ना प्रवाही प्रवास करिशू। नहीं थाक लागे। नहीं खोटों समय जाए। ने मजा एटली जाऊशे। मनने तयार राग जो। आपने छेक दूर पहुंची जैये छिए। गुजरात नी पुर्व बाजुए श एक विशान सरोवर छे अमर कंटक। त्या थी निकले छे आपनी नर्मदा मैयां। आकाश मा उँचे ने उँचे जैये तो भारत देश ना बै आडा भाग पाडती एक चलकती ने सरकती रेखा देखाए। एज नर्मदा। उपर नो भाग उत्तर भारत ने नीचे नो दक्षिन भारत। वड़ी कैं किटलाई किलोमीटर सुधी तो नर्मदानी बन्ने बाजु बै उँचा परवतो छे। उत्तरमा विंध्य ने दक्षिन मा साथ कुडा। ने वच्चे वहे छे धस मस्ती उचलती कुद्धी नर्मदा। तमने खबर छे नर्मदानो अर्थ। जे आपणने आनंद इटले के नर्म आपे ते नर्मदा। एना किनारा परने कुद्रती शोभा आपणने आनंदित करी मुके एवी छे। ठैर ठैर सुन्दर व्रुक्षो ने साथे साथे चाल्या आवता उचा नीचा पहाडो। यांक लिलोत्री वाला सुन्दर खुला दानो, नर्मदा, क्यांक एक दम शांत, क्यांक दोड़ती कुदती, एटले एने रेवा पण कहे छे, रेवा एटले कुदनारी, क्यांक ए धोद बनी जाये छे, ने क्यांक पहळा पटे धीर घंभीर वहे छे, आवी सरस नदी, आपणा रोशी मुनियों तो एना सुन्दर किन आरे यात्रा करी, एना वखान करता थागता ज न थी, तमेत बारा दादा दादी ने आस्त्रोत गाता पन सांभ़या हशे, त्वदिय पाद पंकजम नमामी देवी नर्मदे, लो, आम वात करता करता, आपने जबलपुर पासे भेडा घाट आवी पहुँच्या, सुन्दर जगा छे, आरस पहाणना गहरा पीळा खड़को वच्चे, शांत वहतो प्रवाह, चांदनी राते नव काविहार नी एवी तो मजा आवे, ने आज वो परवतों किटला नजी कावी गया छे, जाने वाते वड़ा ग्या, आज ग्याने बंदर कूद कहे छे, आ परवत पर थ जोया करे एव वांदरा कूद, कहे छे के जूना जमाना मा शूर्वीर सैनी को पोताना घोडा पण अहीं थी कुदावी जता, ने त्या जूओ, 108 पगतिया वालू, 64 जोगणियोंनू गवरी शंकर मंदिर, आ नर्वदा मैयाने किनारे, मंदिरों केटला बधा, ने ठैर ठै हवे थोड़ा आगल जेशूने, नदीनी साथे साथे पुर्वती पश्चिम तरफ मूशल धार थी पण वधारे वर्साद पड़े, तैने शू कहिए धुआ धार वर्साद, धुआ एटले धुमाडो, ने धार एटले पाणी नी धारा, आ धुआ धार नामनी जगाए, नर् सफेद पाणी उचले, ने एणी ये आसपास एटला बधा जीना जीना बिंदुओ उडे, के जाने धुमाडोज जोईलो, केटलू सुन्दर द्रश्य, तड़को होय तो मेग धनुष्य पन देखाए, ने पाणी पड़वानू अवाज तो सीनी गर्जना जेवो, आजु ब के थोड़ा विनी लईये, हवे थोडिक जड़प करीशूने, इटार सी होशंगा बाद आगल नर्मदाने किनारे, त्रासा अनिदार पत्थरों छे, ध्यान राखीने पग मुखवो पड़े, पन आपने तो पंखीनी आँखे, उचे, पंखीनी पांखे, जड़प थी आग चालिये, वाह, हवे गुजरातमा प्रवेशी गया, घणे सुधी तो नर्मदा मध्य प्रदेश ने गुजरातनी सरहदे सरहदे चाले छे, ने पची गुजरातमा प्रवेशे छे, के वड़िया नजीक, गोरा गामे शूल पानेश्वर महदेवना मंदिर ने प्रणाम करी आगल चालिये, पेलू देखाय बरुज जिल्लानू नवागाम, अने आज वो, नीचे देखाय छे, विश्वनी आठमी अजाय भी जेवो, सर्दार सरोवर बंध, आ जल राशी थी गुजरात, अने राजस्थानना करोडों लोकोंनी तरस छिपशे, अने जमीनने सीचायनो पन लाब मल चे, विश्वनी सवथी मोटी कॉंकरिट अस्तरवाली नर्मदानी मुख्य नहर, नर्मदाना जलने ठेट राजस्तान सुधी पहुचाडशे, आम आ नर्मदा नदीना खंभातना अखात मा व्यर्थ वहिजता पाणी नो कारेक्षम उप्योग करवा, मनुष्य केवो भगिरत प्रयास करयो छे, नमामी देवी नर्मदे, जुओ तो नर्मदाय अहीं बेट बनावी दिधो छे, बैबाजु नर्मदा वच्चे कबीर वड, अहीं नर्मदा मैया शांत छे, वर्षोती वडवाईयो फैलावी फैलावी ने वड अहीं वडदादा बनी गया जाने वड नू नानू सर्खु वन जोईलो, कवी नर्मदे तो वड़ी गायलू, भुरो भास्यो जांखो दूर थी धुम्मसे पहाड सर्खो, धुम्मस मा भुरो ने जांखो पहाड जेवो देखाय छे, थाय छे कि अहीं रमवा रोकाय जेए, पन वडदादा आगल शांत ने आग्न्यां केत नर्मदा मैया, आपनने लाड थी जाने कहे छे, बहु समय थे गयो छे, स्नान करीने आगल बधो, पन जो जो हों, जल ए जीवन छे, आपने जलने साचविशू, तो जल आपनने साचाउशे, खरूने, तो आपने चालिये, बेटने सामे छेडे, उपर श सुन्दर तेर्थ, अही थी आगल भरूच नजीक, हवे नर्मदा सागर ने मलशे, दरेक नदी, छेवटे सागर नेज मले ने, केटलू बधू कूत्ती ने दोडती नर्मदा, अही धीमी पड़े छे, पण नर्मदा ते नर्मदा, बीजी नदीयो जेटली धीमी तो पड़ चानी, सागर माए दूर सुधी पोतानों चीलो करती धसे छे, ने पची तेमा भड़ी जाय छे, आवी नर्मदा आपनी लोक माता छे, गुजरात नी मोटी ने सुन्दर नदी छे, आपनी आशा छे, जिवा दोरी छे, तमने थाय छे ने, के मोटा थेशू, त्यारे सगी आ आखे, ने थनगनता पगे जातेज, नर्मदानों प्रवास करीशू, बाड दोस्तो, तमे तमारी वर्क्षिट मां, तमे करेला प्रवास विशे विगतों लखी छे ने, आपने आजे ए विगतने तमारा मित्रने पत्र लखी ने मोकली शू, तमे पन वर्क्षिट तैयार र चालो त्यारे, आपने पत्र लखता शीखिये, बाड दोस्तो, जुओ, अहीं आपने पत्र लखी शू, पत्रमा जमणी बाजू मथाडे पत्र लखनारनू नाम लखवामा आवे छे, जो जो हो, आ पत्र हुँ लखू छू, एटले अहीं जमणी बाजू मारू नाम लखू नेहा उगर्चंद पटेल तमे त्या कौनू नाम लख्षो? अरे, मारू नाम ना लखता? तमारू लखो? आखु नाम लखजो मारी जेम चालो, लखाई गयू नाम? हवे, त्यानी नीचे तमारू सरनामू लखो जूओ, में मारू सरनामू लख्यू 64, राज सोसाइटी, अमदावाद तमे जे शेरी, महल्ला के सोसाइटी मा रहता हो ते सरनामू लखो लखाई गयू सरनामू? आपने बधाज आजे ज पत्र लखिये चिये ते थी आजनी तारीक लखो 12 दोस्तो, पत्र नी डाबी बाजू जेने पत्र लखी रहया चिये तेने सम्बो धनावे बोलो जोईए आपने कोने पत्र लखी रहया चिये? मित्र ने एटले, उतो लखिश प्रीय सकी तमे पण एम लखी शको कोई एम पन लखी शके प्रीय सीमा, प्रीय हीना वगेरे वगेरे 12 दोस्तो, जो पत्र पिताजी ने लखता होईए तो सम्बोधन माँ पुझ्य पिताजी लखुव पड़े माताजी ने लखिये तो पुझ्य माताजी अने आपना शिक्षक ने लखिये तो पुझ्य गुरुजी एम सम्बोधन करवू पड़े ए पची पत्रमा शिष्टा चार ना शब्दो वप्राई छे जुओ हुँ मारी सक्खी ने लखुचु नमस्ते तमे पन लखो चालो आगण लखिये हवे पत्रनी प्रस्तावना अने मारी वात मित्रनी खबर अंतर नी वात हुँ लखुचु तमे पहला जुओ पची तमे पन लख जो तारो पत्र मड़ेो वांची ने आनंद थायो हुँ अही मारा मम्मी पप्पा अने बहन साथे मजा माँचु तू पन मजा माँच हुँ गया अठवडिये प्रवासे गई हती आ पत्र मां मारा प्रवास विशेनी वात तने जणावु छू बाड दोस्तो मेतो मारा मित्रने प्रस्तावना अने खबर अंतर लखी दिदा चालो तमे पन लखी दो लखाई गयूने अवे पत्रानों मुख्य भाग अहीं लखवानों होई छे पत्रानी मुख्य जे जे बाबतो होई ते अहीं लखवी पड़े चालो हुँ लखवानू चालू करू छू तमे पहला जोईलो गया सोमवारे अमे अमदावाद थी सवारे वहला निकडी अम्बाजी फर्वा गया हता अम्बाजी बनास्काठा जिल्लाना दाता तालुकामा आवेलू छे ते आरासुर्ना डुंगरोंनी वच्चे आवेलू छे अम्बाजी मां अम्बा मातानू आरसनू भव्य मंदिर आवेलू छे अम्बाजी थी थोडेक दूर गब्बर पर्वत परपण एक सुन्दर मंदिर आवेलू छे अहीं अमें रोपवे मां बेसी ने पर्वत पर गया हता गब्बर पर्वत नी आजु बाजु हवे 51 शक्तिपीठ ना 51 सुन्दर मंदिरों बनावामा आव्या छे अमें तेना पन दर्शन करया बाड़ दोस्तों तमें अगाउनी वर्क्षित मां तमें जेस थड़े प्रवासे गया हता तेनी विगत लखी छेने एज विगत आ भाग मां हवे लखो चालो लखवानू शरू करो लखाई गयू छेलले समापन माटे थोडिक वाथ हूं लखू छू तमें ध्यान थी जूओ पछी तमें पन लखो आ वखते होडी पर अमें राजस्थान जवाना छिये जो तारे आवबू होई तो मने जणाव जे तारा मम्मी पपाने मारी याद पत्र लखजे बाढ दोस्तो तमें पन आउ समापन लखो अने पत्र मां छेलले जेने पत्र लख्यो छे तैनी विगत इटले के लिखी तंग लखू उपडे जे जम्णी बाजू नीचे लखाय जेम आ पत्र में लख्यो छे इटले मारू नाम लखू छू तारी प्रिय सखी ने हा तमे पन तमारू नाम बताव्या मुझब लखो छेल्ले मोकलवानू सरनामू कागड मा लख्ये हुँ आ कागड वडोदरा मोकलू छू जो जो केवी रिते सरनामू लखाये चे ते सीमा नरेशबाई जानी साडत्रीस अलका पुरी सोसाइटी वडोदरा पिन कोड नमबर बाड दोस्तो तमे पन तमारा मित्रनू सरनामू लखो पत्र हवे पूरो थायो भाशा सज्जता बाड दोस्तो नीचे नो फकरो वाँचो रमेश वैकेशन मा पावागडना प्रवासे गयो हतो त्यां रमेश ने रोपविमा बैस्वानी खुब मजहा आवी रमेश ये ते वाद शालामा आवी ने मित्रोने कही रमेश ये प्रवास दर्म्यान पाडेला जुदा जुदा फोटा पन बताव्या रमेश ना मित्रोने प्रवास वरणन साम्भवानी अने फोटा जुवानी खुबज मजह आवी बाल दोस्तो उपरना फकरा मा रमेश शब्द केटली वार वपरायो छे एकज शब्द वारमवार आवे छे त्यारे लखान लांबू थतु जाय छे अने वाँचवामा पन कंटालो आवे छे हवे आज फकरो थोड़ा फेरफार साथे फरीथी जुओ ते वाँचो रमेश वैकेशन मा पावागडना प्रवासे गयो हतो त्या तेने रोपवेमा बैस्वानी खुब मजह आवी तेने ते वाँच शालामा आवीने मित्रोंने कही तेने प्रवास दर्व्यान पाडेला जुदा जुदा फोटा पन बताव्या तेना मित्रोंने प्रवास वरणन साम्भवानी अने फोटा जोवानी खुबज मजह आवी आरीते नामना बदले जे शब्द वपराय छे तैने सर्वनाम कहवाय छे बीजा फकरामा वपरायला तैने तैने तैना वगेरे शब्द सर्वनाम छे